Please subscribe and press the bell icon for more content.
Hello everyone, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो पर। दोस्तों, आप लोग माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस Excel के अंदर डेटा एंट्री का काम या फिर किसी भी व्हीकल्स वगैरह का काम, व्हीकल्स वगैरह का एंट्री का काम या फिर आप परचेज सेल्स का एंट्री का काम, आप जो भी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर Excel के अंदर कर रहे होते हो तो, तो आपके पास किसी भी डेटा के ऊपर में आपको फ़ोटोज़ आना है तो आप किस तरीके से वो सभी प्रोसेस करोगे, मैं आज वही टॉपिक पर दोस्तों बात करने जा रहा हूँ। तो वीडियो पर बने रहिए अंत तक। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक जरूर कर लीजिए। दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने कुछ एक डिटेल्स यहाँ पर टाइप करके रखा हूँ। दोस्तों इस डिटेल्स के ऊपर मैं देखिए, मैं जैसे कि यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ, क्लिक करने के बाद तुरंत यहाँ पर देखिए फ़ोटोज़ आ चुका है। इस तरीके से आप किसी भी डेटा के ऊपर में फ़ोटोज़ लगाना चाहते हो तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस Excel के अंदर बड़ी आसानी से आ, कर सकते हो दोस्तों। तो वीडियो पर बने रहिए अंत तक। तो सबसे पहले तो आपको फ़ोटोज़ लगाने के लिए आपके पास इसी तरीके से कुछ डेटा वगैरह टाइप कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर कुछ इस तरीके से सीट टू के अंदर बिल्कुल ऐसा ही डेटा यहाँ पर टाइप करके रखा हूँ दोस्तों। तो इस डेटा के ऊपर मैं आपको फ़ोटोज़ लगाने हैं तो आप किस तरीके से लगाओगे, सिंपली आपको इस डेटा के ऊपर में सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है। आपके पास जो डेटा का नाम है उसके अंदर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिंपली आपको दोस्तों जाना है दोस्तों माथी रिव्यू टैब के अंदर। ऊपर की तरफ दोस्तों यहाँ पर दिख रहा होगा रिव्यू टैब, सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर न्यू Comment के अंदर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से एक छोटा सा बॉक्स आएगा। तो सिंपली आपको इस वाले ऑप्शन को आपको डिलीट करना है। आपके पास जो भी यहाँ पर आ सकता है उसको आपको डिलीट करना है और उस हिसाब से आपको फ़ोटोज़ के साइज़ के अनुसार आप इस तरीके से एडजस्ट कर लीजिए। एडजस्ट करने के बाद दोस्तों सिंपली आपको इस वाले लाइन के ऊपर रहते हुए आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों फॉर्मेट Comment का। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। ध्यान से देखिए दोस्तों फॉर्मेट Comment के ऊपर में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने ढेर सारा इंटरफेस खुलकर आएगा दोस्तों इस तरीके से अलाइनमेंट, कलर, मार्जिन जो भी है। तो सिंपली आपको दोस्तों जाना है कलर्स एंड लाइंस के ऊपर। सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर कलर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको यहाँ पर फिल इफेक्ट्स के ऊपर में क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से फिर से एक डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आएगा। सिंपली आपको पिक्चर्स के ऊपर में क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने फिर से और एक ऑप्शन आएगा दोस्तों सेलेक्ट पिक्चर। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास कहाँ पर पिक्चर्स है वहीं पर आपको सेट करना है। तो फॉर एग्जांपल के लिए मैंने फ्रॉम फाइल किया है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक, एक पिक्चर सेट किया दोस्तों। ये वाला पिक्चर्स के ऊपर इंसर्ट करता हूँ। इंसर्ट करने के बाद ओके करता हूँ, फिर से ओके बटन के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। तो क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए तुरंत यहाँ पर फोटोज आ चुका है। अब मैं इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, फिर से वही प्रोसेस, इसको डिलीट करता हूँ, यहाँ से साइज एडजस्ट करता हूँ और फिर से लाइन के ऊपर क्लिक करते हुए राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से लाइन कलर कलर एंड लाइंस के ऊपर मैं जाऊंगा और यहाँ पर मैं फिर से फिल इफेक्ट्स के ऊपर में ही क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद पिक्चर्स, सेलेक्ट पिक्चर्स, ये टाइम इस टाइम मैं ये वाला पिक्चर सेलेक्ट करूंगा, इंसर्ट ओके ओके। तो फिर से आपको इसके ऊपर में क्लिक करना है, न्यू Comment के ऊपर में क्लिक करना है, आपको डिलीट करना है, फिर से आपको साइज एडजस्ट करना है, लाइन के ऊपर रहते हुए राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट Comment के ऊपर में क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर कलर के ऊपर में जाकर फिल इफेक्ट्स के ऊपर में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिंपली आपको पिक्चर्स के ऊपर में जाना है और जाने के बाद दोस्तों पिक्चर्स सेलेक्ट पिक्चर्स के ऊपर में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली फ्रॉम एंड फाइल के ऊपर में क्लिक करना है। मैं इस टाइम ये वाला फोटोज़ यूज़ करना चाहूँगा, ओके ओके ओके। तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिकली आ चुका है, तीन नाम के अंदर यहाँ पर फोटोज़ आ चुका है। फिर से मैं इस फोटो इस नाम के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, न्यू Comment, फिर से सेलेक्ट करते हुए डिलीट करूँगा और फिर से साइज एडजस्ट करूंगा, राइट क्लिक करूंगा। राइट क्लिक करने के बाद फॉर्मेट Comment के ऊपर मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद सिंपली फिर से मैं फिल इफेक्ट्स के ऊपर मैं क्लिक करूंगा। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद पिक्चर्स के ऊपर मैं क्लिक करूंगा, सेलेक्ट पिक्चर्स के ऊपर मैं क्लिक करूंगा, फ्रॉम फाइल के ऊपर मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैं इस टाइम ये वाला पिक्चर सेलेक्ट करूंगा, इंसर्ट क्लोज करूंगा, ओके करूंगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से फोटोज आ चुका है। लास्ट नेम है दोस्तों। तो फिर से मैं न्यू Comment सेलेक्ट करता हूँ और फिर से इस तरीके से एडजस्ट करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, format comment, fill effects, pictures, select pictures, from file. तो इस टाइम ये वाला पिक्चर्स ओके। तो यहाँ पर देखिए सभी नाम के ऊपर में फोटोज़ आ चुका है दोस्तों। जहाँ पर मैं इस नाम पर क्रॉसर रखता हूँ तो ऑटोमेटिकली फोटोज़ आ चुका है दोस्तों। आप भी इसी तरीके से बड़ी आसानी से आपको किसी भी तरीके का डेटा एंट्री का काम कर रहे हो तो आपको वहाँ पर फोटोज़ लगाने हो तो आप इस तरीके से आसानी से किसी भी डेटा एंट्री के ऊपर में फोटोज़ लगा सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों आप लोगों का इस छोटा सा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, Comment कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो Subscribe कीजिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो पर किसी नए टॉपिक के ऊपर, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।